हेलो दोस्तों, welcome to my channel Indian kitchen with sumit. आज हम बना रहे हैं Rabri. Rabri बनाने के लिए हमको चाहिए पिस्ता बारीक कटा हुआ, बादाम बारीक कटे हुए, थोड़ा सा Kesar, चार बड़ी चम्मच चीनी, एक चौथाई टीस्पून हरी इलायची पाउडर, एक लीटर दूध। यहाँ पे मैंने फुल फैट मिल्क लिया है। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में दूध डालेंगे और गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और इसको हाई फ्लेम पे पकाएंगे जब तक इसमें एक बॉईल ना आ जाए। देखिए हमारा दूध बॉईल होना स्टार्ट हो चुका है। देखिए हमारा दूध बॉईल हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे और अब हम इसको पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे जब तक हमारा एक चौथाई दूध ना बच जाए।
इसको हमें बीच बीच में चलाना होगा ताकि हमारा दूध चिपके ना।
देखिए हमारा दूध कम होना स्टार्ट हो चुका है। अब हम इसको बीच-बीच में चला लेंगे। हमारा दूध काफ़ी कम हो चुका है, पर हम इसे अब भी और पकाएंगे थोड़ा। अब हम इसमें डालेंगे चार बड़ी चम्मच चीनी। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हरी इलायची पाउडर डालेंगे। अब इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें Kesar डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें एक बड़ी चम्मच पिस्ता डालेंगे जो हमने बारीक काटा हुआ है, और साथ में एक बड़ी चम्मच हम बादाम भी डालेंगे जिसको हमने बारीक काटा हुआ है।
और इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे जब तक हमारा दूध और थिक ना हो जाए। देखिए हमारा दूध काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और उसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब हम इसको किसी बाउल में निकाल लेंगे। देखिए हमारी Rabri बहुत ही अच्छी बनी है, कलर भी बहुत अच्छा आया है।
अब हम इसको गार्निश कर लेंगे बादाम से और पिस्ता से। लीजिए, हमारी Rabri बनकर तैयार हो चुकी है।
Thank you.